नमस्कार, मैं जय निवास, टाइम्स लाइव इंडिया में आपका स्वागत है। मैं आपको चुनाव की दुनिया में और इसके साथ COURT की ओर लिए चलता हूं, दिल्ली की ROHNI कोर्ट, जहां वकीलों का चुनाव एक बार सरगर्मियों के साथ जोरों पर है। चुनाव की डेट हो चुकी है और उम्मीदवारों की लिस्ट भी फाइनल हो चुका है, जिसे हम कहते हैं Rohini court bar association R C B A, जिसका चुनाव कुछ दिनों बाद होना तय है और हमारे सामने मौजूद है चुनाव अधिकारी। सबसे पहले मैं जानूंगा सर, अपना परिचय बताएंगे।
मैं R D Vats advocate, election commission Rohini court bar association का जो ELECTION कमीशन है उसका चेयरमैन हूँ।
इस बार वकीलों का चुनाव प्रक्रिया किस तरह से हो रहा है और क्या कुछ नया होने वाला है?
जैसे पिछले चुनावों में रहा कि ई वी एम के थ्रू हम यहाँ ELECTION ज़्यादा कराते थे। पिछली बार जो ELECTION हुआ था दो हज़ार सत्रह में, वो भी हमने ई वी एम से कराया कराया था और इस बार भी हम ई वी एम से ही ELECTION करा रहे हैं। लेकिन इसमें ख़ास बात यह है कि इस बार हम डिजिटाइजेशन से ELECTION करा रहे हैं, जो डिजिटाइजेशन आज तक किसी भी COURT की BAR एसोसिएशन ने नहीं किया है। तो ROHNI कोर्ट BAR एसोसिएशन या ROHNI कोर्ट ELECTION कमीशन इस बार एक नई चीज़ करने जा रहा है कि BAR कोड और क्यू आर कोड इशू कर कर उसके थ्रू ELECTION होगा। तो ये एक डिजिटाइजेशन के उसमें एक तरह से ROHNI कोर्ट टॉर्च बियरर बनने वाला है और इस तरीके से हम ऐसा समझते हैं कि इससे वोटर्स को बहुत सुविधा होगी और जो फेक वोटर्स होंगे वो या ELECTION में किसी भी तरह का प्रभाव डालकर जो ELECTION को गलत तरीके से ले जाने वाले लोग होते हैं वो ऐसा नहीं कर पाएंगे। बहुत ही फेयर ELECTION होगा और BAR कोड और क्यू आर कोड से ELECTION होने पर और ई वी एम से, और ई वी एम में एक और ख़ास बात है, वो आज तक कहीं ई वी एम से जब भी ELECTION रहे किसी भी BAR एसोसिएशन के, वो ई वी एम तक ही सीमित थे। इस बार हम वी वी पैट भी इसमें ला रहे हैं। तो वी वी पैट जो है वो ख़ास बात है इस इस ELECTION में, जो अभी तक कहीं किसी BAR एसोसिएशन में नहीं हुई है।
आ, अगर कहा जाए, आपने ई वी एम की चर्चा करी और कई नई टेक्नोलॉजी जोड़ी है, लेकिन देखा जाए तो पिछले पाँच वर्षों के दौरान ई वी एम विवादों के घेरे में रहा है, जिसमें राष्ट्र का चुनाव था। ऐसे में इस COURT के चुनाव को आप किस तरह से अलग और पृथक मानेंगे?
देखो, जो राष्ट्र के चुनाव में ई वी एम हैकिंग की जो बात आई थी, आप आपको अगर ध्यान हो तो ELECTION कमीशन ने उन सभी पार्टियों को बुलाया था और उनके सामने डिमॉन्स्ट्रेशन करने के लिए कहा था कि ये हैक नहीं हो सकती। जिन लोगों ने दावा उस समय किया था कि ई वी एम हैकिंग हो सकती है, वो कोई भी ELECTION कमीशन में नहीं आए और उसके बाद ये बिल्कुल क्लियर हो गया था कि ई वी एम में किसी प्रकार की कोई हैकिंग नहीं होती है। तो ई वी एम में हमारे कोई हैकिंग होने का मतलब ही नहीं है। बहुत ही फेयर ELECTION होगा और साथ में वी वी पैट मशीन के साथ हम पहली बार यहाँ ELECTION करा रहे हैं।
चुनाव अधिकारी के मुताबिक ELECTION ई वी एम से होगा और बिल्कुल साफ स्वच्छ होगा। लेकिन अब जानना ये चाहते हैं हमारे ऑडियंस से, इस ELECTION में चुनौती किस रूप में आपके सामने आएगा, उसका सामना आप कैसे करेंगे?
कोई भी ELECTION हो या कोई भी हम काम करते हैं तो तभी अच्छा लगता है जब चुनौतियाँ आती हैं, और उन चुनौतियाँ चुनौतियों का सामना करने के लिए हमारा हमारे ELECTION कमीशन में जो हमारे आर ओ साहब हैं वो मिस्टर विवेक भारती हैं, हमारे ए आर ओ सुरेंद्र कौशिक जी हैं, रजनीश झा जी हैं, राजीव झा जी हैं जो ए आर ओ हैं, हमारे जो ELECTION कमीशन के मेंबर हैं यशपाल सिंह हैं और दीपक शर्मा हैं। तो हमारी एक टीम है और हमने एडवाइज़र के तौर पर हमारे यादव जी हैं, आर एस यादव जी, वो हमें समय समय पर एडवाइस देते रहते हैं और हमारी पूरी टीम उन चुनौतियों का सामना करने के लिए पूरी तरह से सक्षम है, तैयार है, हमें कोई परेशानी नहीं आ रही। और सबसे बड़ी बात यह है कि ROHNI कोर्ट BAR के जो हमारे मेंबर्स हैं और जो हमारे कैंडिडेट्स हैं वो हमारे ELECTION कमीशन के पूरी तरह साथ हैं, वो हमारा पूरा साथ दे रहे हैं, इसलिए ये बिल्कुल फेयर ELECTION रहेगा।
जैसा कि आपने बताया कि ELECTION फेयर रहेगा, इसमें कई नई चीज़ इस बार आप अपना रहे हैं। इस बीच हमारे वकीलों को आप बताएंगे कि वो किस पैटर्न के तहत वो वोटिंग करेंगे और पहली बात कि ELECTION किस डेट में डिक्लेयर है और कितने पोस्ट के लिए कितने प्रतिभागी चुनावी मैदान में अखाड़े में हैं।
हमारा जो ELECTION है वो ग्यारह हमारी एग्जीक्यूटिव कमेटी की पोस्ट होती है, जिनमें president, vice president, honorary secretary, additional secretary, joint secretary, treasurer, library incharge, senior member executive above twenty five years, member executive ten to twenty five years, member executive below ten years and एक एग्जीक्यूटिव मेंबर लेडी। तो ये हमारी ग्यारह पोस्टें हैं और इसके लिए बासठ हमारे कैंडिडेट हैं। हमारा ELECTION अट्ठारह मार्च को सुबह साढ़े नौ बजे से शुरू होगा और पाँच बजे तक रहेगा और उसी दिन रिजल्ट भी उसी दिन डिक्लेयर होगा।
ELECTION के दिन ही रिजल्ट डिक्लेयर होगा और टेक्निकल चीज़ें इसमें कई हैं और बड़े सावधानी से स्पष्ट चुनाव होंगे। देखना यह है कि इस चुनावी प्रक्रिया में न्याय देने वालों के साथ कितना न्याय हो पाता है। दिल्ली से TIMES LIVE INDIA के लिए जय निवास की यह रिपोर्ट।